व्यर्थ को अटेंशन से चेक करो, अलबेले होकर नहीं। वैसे तो हम कई बार चार्ट देखते हैं तो कई बच्चे लिखते हैं व्यर्थ कितना था दिन में, तो कुछ भी नहीं था, <laughs> है ना। लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। तो समझ में यही आता है कि अटेंशन से व्यर्थ चेक नहीं हो रहा है, और अटेंशन से जब चेक नहीं करते तो चेंज की तो बात ही नहीं आती। फिर बाबा सोचता है कि बच्चा चेंज नहीं हो रहा, लेकिन बच्चे की तो चेकिंग ही नहीं हो रही, तो चेंज कहाँ आएगा। तो ये जो अटेंशन से व्यर्थ को चेक करने की बात है, ये बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। और ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि व्यर्थ का वेट है ना, वेस्ट का वेट बाबा कहते हैं, व्यर्थ का बोझ आत्मा को उड़ने नहीं देता। और इसीलिए जब हम हमारा जो ये आ, मार्ग है या हमारे ये जो जीवन है, ये तो योगी जीवन है ना। और योगी जीवन माना आत्मा उड़े, बाबा के पास जब चाहे उड़कर जा सके, लेकिन वो उड़ने के पंख कटे होते हैं क्योंकि व्यर्थ का बोझ बहुत होता है। कई बार अनुभव करते हो ना, योग में बैठे और ऐसे ही आत्मा फड़फड़ा रही है उड़ने के लिए, है ना, और फ्लाइट लेने की कोशिश कर रही है लेकिन उड़ नहीं पाती <laughs> और वहीं थोड़ा, है ना, और अगर उड़ नहीं पा रहे हैं और सिर्फ फड़फड़ा रहे हैं तो क्या होता, थक जाते हैं <laughs> अपनी ही कोशिश से। तो फिर योग पूरा करने के बाद ऐसा कहते हैं कि आ, थकान ज़्यादा हो गई, रिचार्ज नहीं हुआ और ही थकान हो गई, क्योंकि ये जो व्यर्थ का बोझ होता ये उड़ने नहीं देता। अब व्यर्थ की कैसे चेकिंग करें अटेंशन से? तो आप देखो कि दुनिया में तो समझते हैं कि जो भी बात हमसे संबंध रखती है वो व्यर्थ कैसे हो सकती है, है ना। लेकिन मान लीजिए कोई आपके ही विषय में कोई बात कर रहे हैं या कोई आपके ही विषय में कोई निंदा कर रहे हैं, अब उसके बारे में सोचना व्यर्थ कैसे हुआ? वो तो आपकी बात है ना।
लेकिन आप सोच कर भी क्या कर सकते हैं? <laughs> क्या आपके उस बात को सोचने से आपकी स्वउन्नति होती है? स्वउन्नति तो नहीं होती ना। तो जब स्वउन्नति नहीं होती तो संगम युग में वो व्यर्थ है। तो हम चेक कैसे करें कि व्यर्थ क्या होता है? तो जिस भी कर्म से, चाहे वो संकल्प हो, बोल हो, हाथों का कोई कर्म हो, समय का यूज़ हो, संबंध संपर्क हो, जिस भी कर्म से हमारी या दूसरे की उन्नति का कोई संबंध नहीं, वो हर कर्म व्यर्थ है, है ना। क्योंकि उससे हमारा ये जो संगम युग है, ये संगम युग का लक्ष्य क्या है? <coughs> क्या लक्ष्य है? बनना और बनाना। इस समय बनाने वाला बाबा आया हुआ है, तो हम बने और बनाएं, यही संगम युग का लक्ष्य है। और जो भी संकल्प, बोल, कर्म, संबंध, संपर्क, समय का यूज़ जो बनने और बनाने का काम नहीं करता, वो सब व्यर्थ है। अब ये जो व्यर्थ है, ये इतना ज़्यादा चलता क्यों है, है ना? क्योंकि आप देखो संकल्प के लेवल पर तो बहुत व्यर्थ चलता है। और ये व्यर्थ चलता क्यों है? क्योंकि हम ये नहीं देखते कि कौन सी बात उन्नति करती है, पर हम इसमें फंस जाते हैं कि ये राइट बात है, है ना। तो ये जो राइट और रॉन्ग की बुद्धि है, ये हमें व्यर्थ में बहुत ले जाती है। अगर कोई बात राइट भी है, अगर कोई बात सत्य भी है दुनिया के हिसाब से, है ना, लेकिन उसको सोचने से या उसको जानने से अगर आपकी स्वउन्नति नहीं होती तो वो व्यर्थ है, है ना। मान लीजिए दुनिया में बहुत सारे गलत काम हो रहे हैं, अब उन गलत कामों, वो सत्य है, वो बात राइट है, सत्य है कि दुनिया में ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन अगर आप उसका चिंतन करेंगे तो उसमें आपकी स्वउन्नति नहीं होगी। लेकिन अगर आप बाबा को याद करेंगे तो आप इस संसार को वो वाइब्रेशन दे सकते हैं जिससे उन दुष्कर्मों का परिवर्तन हो सके। तो इसीलिए ये जो बात राइट है या सत्य है तो मुझे सोचनी है। अब कलयुग का सत्य कैसा होता है, है ना? <laughs> कलयुग का सत्य तो कलयुगी ही होता है ना।
पतितपना ही कलयुग की रियलिटी है। अब अगर हम ये ट्रू है, ये राइट है सोच सोच के कलयुग के पतितपने को अपने अंदर घोटते जाएंगे तो हम कैसे बनेंगे? पावन बनेंगे? पावन तो नहीं बनेंगे ना। लेकिन ये जो बातें, वो ये गलत कर रहा है, उनको ऐसे नहीं बोलना चाहिए या उनको इस प्रकार से नहीं चलना चाहिए, भले ही वो आपके भी संबंध संपर्क की बात हो, आप ही के प्रति कोई गलत भी बोल रहा है या गलत भी कर रहा है, लेकिन उसको परिवर्तन आप सोच के नहीं कर सकते, या आप वर्णन भी करेंगे तो भी उसका परिवर्तन नहीं हो सकता। हो सकता है हाँ, किसी को सारे दिन वर्णन करे वो गलत करते हैं, वो गलत कर रहे हैं, उनको ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए, तो क्या होगा? उनका वो परिवर्तन हो जाएगा और वो करना बंद कर देंगे। <laughs> ऐसा तो नहीं है ना। जिसको जो करना है ड्रामा अनुसार, संस्कार अनुसार वही करना है। तो आपको किसके बारे में सोचना है, किसके बारे में नहीं सोचना, ये समझ, ये परख बहुत अटेंशन से रखनी है, है ना। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बात राइट है, ट्रू है, तो हमें सोचना है या हमें वर्णन करना ज़रूरी है, है ना। या मान लीजिए किसी के अंदर कोई कमज़ोरी भी है, वो सत्य बात है कि उनके अंदर वो कमज़ोरी है, लेकिन आप उसका वर्णन करेंगे तो उसकी कमज़ोरी का परिवर्तन नहीं हो जाएगा, है ना। आप करते हैं कि अपने भाई बहनों की कमज़ोरियों का वर्णन <laughs> करते हैं? कोई भाई बहन में कमज़ोरी हो तो उसका बैठकर सबको वर्णन करते हैं क्या? नहीं करते ना, क्योंकि मालूम है कि उससे कोई फ़ायदा नहीं होता और ही नुकसान होता है। लेकिन ऐसे व्यर्थ कर्म हम बहुत करते हैं, ऐसे व्यर्थ बोल, ऐसे व्यर्थ संकल्प। तो इसीलिए ये समझना होता है कि हम रॉन्ग और राइट में ना पड़ें, हम सत्य असत्य में ना पड़ें। बाबा कहते सत्य बस वो है जो मैं तुम्हें सुनाता हूँ, रूहानी सत्य। इस दुनिया के सत्य असत्य में ना जाए, है ना। दुनिया में जो ट्रूथ और फॉल्स की बात होती है ना, ये बात सच है और ये बात झूठ है, उसमें ना जाए। जो बाबा हमें रूहानी सत्य कहते हैं बस उसी को अपने अंदर चलाना है और इन बातों में हमें नहीं पड़ना। फिर बाबा हमें कई बार ये भी समझाते हैं कि व्यर्थ में पास्ट का बहुत चिंतन चलता है, है ना। जो पास्ट हो गया, अब पास्ट माना एक सेकंड पहले भी जो बीता, ठीक है, कई बार हम सोचते हैं कि उसका चिंतन करें, उसको कुछ एनालाइज करें, उससे कुछ अपनी भूलें समझें, उससे कुछ अपनी उन्नति करें। <laughs> लेकिन अगर आपको ज्ञान से अपनी भूल समझ में नहीं आ रही तो क्या करेंगे? पास्ट के चिंतन से क्या ऐसा समझ जाएंगे? तो बाबा हमें कहते हैं पास्ट तो जो भी हुआ वो ड्रामा में नोंद है, वो कल्प कल्प ऐसा ही होता है। इसीलिए उसका चिंतन, किसी भी प्रकार का एनालिसिस पास्ट का, ऐसे करते तो ऐसे होता, ऐसे नहीं करते तो ये नहीं होता। कई बार सोचते हैं ये बड़ी इम्पोर्टेंट काम है जो कर रहे हैं, है ना, कर्मों को कूटना कि ये नहीं करते तो ये नहीं होता, वो करते तो ऐसा हो जाता, तो वो सारा भी व्यर्थ चिंतन में जाता है। क्योंकि पास्ट को बाबा ने क्या कहा है श्रीमत अनुसार, फुल स्टॉप लगाओ, लेकिन फुल स्टॉप लगाने की जगह पास्ट पे क्वेश्चन मार्क लगाएं, पास्ट का खूब विश्लेषण करें, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता। तो ये बातें भी बाबा हमें समझाते हैं, लेकिन हमें चेक करना होता है कि कितना व्यर्थ संकल्प, बोल, कर्म या व्यर्थ संबंध संपर्क। आप देखो कई बार व्यक्ति कहते हैं सोसाइटी में संबंध संपर्क में आना चाहिए। हाँ, संबंध संपर्क तो बनाना चाहिए, लेकिन संबंध संपर्क के में आते ये देखना है कि हमने जो समय लगाया, जो संबंध संपर्क में आए, उसमें उस आत्मा की उन्नति हुई या हमारी जो अवस्था है उस अवस्था में उन्नति हुई या गिरावट हुई, या हम भी व्यर्थ विस्तार में गए। तो इन बातों को भी देखना है। फिर व्यर्थ खर्च भी हम बहुत करते हैं, है ना, व्यर्थ खर्च जो श्रीमत के प्रमाण नहीं है, जो भोगवाद की चीज़ों में जाता है, इच्छाओं तृष्णाओं की तृप्तियों में जाता है, तो व्यर्थ खर्च भी हमें बचाना है। तो बाबा कहते हैं व्यर्थ की चेकिंग अटेंशन से करो, अलबेले रूप से नहीं। तो तब जब चार्ट लिखेंगे ना तो ठीक समझ में आएगा कि कितना व्यर्थ है <laughs> और चेक के बाद चेंज होगा। तो जितना समझ में आता है कि मेरे जीवन में इतना व्यर्थ है, तो फिर उस आधार से चेंज करने के लिए भी क्या करना पड़ेगा, बाबा से बल लेना पड़ेगा। तो अटेंशन कहाँ जाएगा कि मुझे बाबा को याद कर शक्ति लेनी है, मुझे ज्ञान योग का बल भरकर अपने कर्मों को बदलना है। तो ये पहली चीज़। फिर आज बाबा हमें कहते हैं कि एक बाबा ही है जो हमें रूहानी पढ़ाई पढ़ाते हैं।
है ना। आप देखो आ, स्कूल कॉलेज में या परिवार में, क्योंकि देखो समझ और शिक्षा हमें सिर्फ स्कूल कॉलेज में नहीं मिलती, हमें माता पिता से भी बहुत सारी शिक्षाएँ मिलती हैं, हमें गुरुओं से भी पढ़ाई मिलती है ना, गुरुओं से भी समझ मिलती है। तो दुनिया में आप देखो, चाहे माता पिता हो, चाहे दुनिया के टीचर शिक्षक हो, चाहे कोई गुरु के पास कोई जाते हैं, तो भी उनको कभी रूहानी समझ या रूहानी पढ़ाई नहीं मिलती है ना। जब बच्चा पैदा होता है तो उसको क्या कहते हैं, ये तुम्हारे माँ है, पिता है, काका है, चाचा है, मामा है, और वो सारे जो संबंधों का ज्ञान उसको मिलता है, वो ज्ञान क्या है? जिस्मानी ज्ञान, जिस्मानी माता, जिस्मानी पिता, जिस्मानी चाचा, काका, मामा, बुआ, फूफा <laughs> है ना। तो शरीर के तो सारे संबंध उसको बचपन से आँख खोलते ही, है ना, बच्चा पैदा हुआ है अभी, लेकिन उसको आँख खोलते ही सुनने को क्या मिलता है, ये चाचा है, ये पिताजी है, ये माँ है। <laughs> लेकिन आत्मा का रूहानी संबंध कभी कोई सिखाता है कि ये तुम्हारा परम पिता है, तुम आत्मा हो <laughs> और ये तुम्हारे आत्मा भाई है, ये बातें कोई भी नहीं सिखाता। तो ये रूहानी संबंध का ज्ञान ये हमें कभी नहीं मिलता जब तक बाबा नहीं आते। तो रूहानी संबंध का ज्ञान या ये रूहानी पढ़ाई हमें कोई नहीं पढ़ाता। अब आप देखो, ये जो प्यार की सब्जेक्ट है, आज जैसे बाबा हमें कहते हैं ना, तुम्हें रूहानी प्यार रखना है। अब प्यार का संबंध किससे है? प्यार का संबंध है पहचान, संबंध और प्राप्ति से, है ना। प्यार किससे होता है? पहले तो पहचान चाहिए, है ना। मान लीजिए आप बच्चे हैं तो कोई घर में आए तो आपको पहचान नहीं है ये कौन है, तो फिर आप जाकर उनके पाँव नहीं छूते। <laughs> लेकिन जब बताया जाता है अरे ये फला चाचा जी हैं, मामा जी हैं, तो फिर आप भी मुस्कुराते हैं और जाके पाँव छूते हैं। तो अब वो जो प्यार से आप मुस्कुराए वो किस आधार से? पहचान के आधार से। अगर पहचान ही नहीं तो प्यार जो है वो ब्लॉक हो जाता है। पहचान नहीं होती तो किसी आत्मा के प्रति हमें प्यार नहीं आता। तो प्यार का जो संबंध है वो पहचान से है, संबंध के समझ से है कि मेरा इनसे क्या संबंध है।
और फिर वो जो प्यार का संबंध है वो प्राप्ति से भी है, क्योंकि बिजनेसमैन को कौन प्यारा लगता है? क्लाइंट, है ना। <laughs> मैं अभी एक भाई को देख रही थी, वो तो क्लाइंट के साथ ही उठते बैठते खाते पीते सब कुछ है <laughs> है ना। वो क्लाइंट उनको इतना प्यारा है कि वो क्लाइंट ही उनका सबसे प्यारा संबंध बना हुआ है। <laughs> तो इतना प्यार से उनको एक बार सेंटर लेकर आए और इतना प्यार से उनके साथ उठना बैठना चल रहा था। तो मैंने उनको पूछा कि ये कौन है, ये आपके कोई रिलेटिव हैं? तो मुझे कहते हैं ये मेरा क्लाइंट है। <laughs> तो मैंने कहा सही बात है, बिजनेसमैन का तो क्लाइंट से जैसा संबंध होता है किसी से नहीं होता। तो आप देखो कि जहाँ प्राप्ति भी होती है वहाँ हमारा संबंध बड़ा घनिष्ठ हो जाता है। लेकिन दुनिया में जो पहचान है या जो संबंध है या जो प्राप्ति है वो कैसे होती है? जिस्मानी, है ना, फिजिकल। तो हम शरीर के आधार से ये धन देने वाला है, ये पद देने वाला है, ये हमें कोई सुविधा देने वाला है, इस प्रकार से हम प्राप्ति को समझते हैं। लेकिन फिर बाबा जब आते हैं तो बाबा हमें रूहानी पढ़ाई पढ़ाते हैं और उस रूहानी पढ़ाई में हमें समझ में आता है कि हमें पहचान मिलती है सबसे पहले कि शिव बाबा है ना, जो दो आंखों से दिखाई नहीं देते, वो हमारा सर्व संबंधी है, हमें सर्व प्राप्तियां देने वाला है। और बुद्धि से जितना जितना हम समझ जाते हैं और निश्चय हो जाता है कि ये बाबा है, यही माता पिता, सतगुरु, स्वामी, शिक्षक, साजन सब कुछ है। और जब ये समझ आता है कि मैं एक आत्मा हूँ और मेरी जो सर्व प्राप्तियाँ हैं ज्ञान गुण शक्ति की, वो किससे होंगी? शिव बाबा से। तो हमें किससे प्यार हो जाता है फिर? बाबा से। तो अगर हमें बाबा से इतना प्यार नहीं है तो उसका आद, उसका कारण क्या है? क्योंकि अभी तक ये समझ नहीं आया है कि पहचान पूरी नहीं मिली है कि यही बाबा है, इन्हीं से सर्व संबंध है और इन्हीं से सर्व प्राप्तियां हैं। और बाबा कहते हैं जब इस प्रकार से हमें पहचान मिल जाती, अनुभव हो जाता, तो एक बाबा से सबसे गहरा प्यार होता। दुनिया में और किसी से भी ऐसा प्यार न हुआ था न होगा, एक बाबा से ही हो जाता। तो इसको कहते हैं रूहानी प्यार। जो रूहानी पढ़ाई के आधार से जो पहचान मिलती, जो संबंध का अनुभव होता, और जो प्राप्ति का नशा चढ़ता, उस आधार से रूहानी प्यार सबसे पहले किससे होता? बाबा से, है ना। और रूहानी प्यार तो बड़ी नई चीज़ है, दुनिया में तो कभी किसी को रूहानी प्यार हुआ नहीं ना, तो इसीलिए जब रूहानी प्यार होता है तो बहुत लांछन लगते हैं <laughs> क्योंकि किसी को समझ में ही नहीं आ रहा कि इनको क्या प्राप्ति हो रही है या क्या सुख मिल रहा है, तो वो रूहानी प्यार। फिर बाबा हमें कहते हैं अब हमारा रूहानी प्यार आत्माओं से भी होना चाहिए, क्योंकि हमारा आत्माओं से क्या संबंध है? सर्व आत्माओं से हमारा संबंध है भाई भाई का, है ना। और प्यार की निशानी क्या होती है? जब आत्माओं की पहचान हो गई, ये मेरे भाई भाई हैं, तो प्यार की निशानी क्या होती है? जिससे प्यार होता है ना, उसके लिए कुछ करने का दिल होता है, है ना। केयर, प्यार का जो सबूत होता है वो केयर होती है, है ना। तो जब हम आत्माओं को समझते हैं कि ये मेरे हमजिन्स हैं, ये भाई भाई हैं, तो हम उनकी केयर करते हैं। अब रूहानी केयर कैसे होती है? जैसे जिस्मानी केयर क्या होती है? प्यासे को पानी पिलाया, भूखे को खाना खिलाया, है ना, कपड़े नहीं है तो कपड़े दिए, ठंड है तो कंबल दिया, ये जिस्मानी केयर होती है। लेकिन रूहानी केयर क्या होती है? तो हमें समझ में आता है आत्मा को क्या चाहिए। आत्मा को चाहिए ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद और शक्ति, है ना। तो जब हमें आत्माओं से प्यार होता है तो हम ये अटेंशन देते हैं कि ये जो सात गुण हैं जिसकी हर आत्मा को आज ज़रूरत है, सबसे पहले हम उसका स्वरूप बनकर रहें, है ना। अपनी जो तैयारी है कि मैं स्नेह स्वरूप रहूं, मैं शांत स्वरूप रहूं, मैं पवित्र स्वरूप रहूं, मैं सर्वशक्ति स्वरूप, ज्ञान स्वरूप रहूं, इसकी पह, सबसे पहले ये रूहानी प्यार का सबूत है कि आप आत्माओं की सेवा के लिए अपनी स्वस्थिति की तैयारी करते हैं। आप देखो, आज दुनिया में मनुष्य कहता है मुझे अपने बच्चे से बहुत प्यार है, है ना, लेकिन हर बच्चा बड़े होकर कहता है कि जितना भी साइकोलॉजिकल एनालिसिस होता है उसमें यही पाया जाता है कि उनका मेजॉरिटी डैमेज माता-पिता के कारण हुआ, है ना। तो क्यों हुआ? क्योंकि जब हम ये नहीं समझते कि वो मेरा बच्चा एक शरीर नहीं है, एक आत्मा है, और आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा को चाहिए सात गुण, और वो गुण आत्मा को हम कब देंगे, दाता कब बनेंगे? जब हम उन गुणों का स्वरूप बनेंगे, है ना। तो जब हम उन गुणों का स्वरूप रहेंगे, जब अपने अंदर रूहानी स्नेह है, अपने अंदर शांति है, प्योरिटी है, सुख का अनुभव है, तब तो वो वायुमंडल बनाएंगे जिसमें उस आत्मा को भी वो गिफ्ट मिलेगा। और अगर वो अपने अंदर ही नहीं है तो नेचुरल है कि ये तो देख रहे हैं कि ये बच्चा है तो इसको शरीर के रूप से खाना, कपड़ा, पढ़ाई आदि आदि सब कुछ मिले, और वो मिल भी रहा है और दे भी रहे हैं, लेकिन जिस्मानी ग्रोथ तो हो रही है, जिस्मानी कमाई के लिए भी बच्चा तैयार हो रहा है, लेकिन आत्मा का क्या? आत्मा तो खाली होती जा रही है, है ना। और मैं आपको बहुत छोटी सी एक बात बताती हूँ। अभी एक बहन आती थी तो उसका वो अभी नौकरी करती है, तो मुझे कहती कि मैं मैं ना अपनी बात, पढ़ी लिखी है, बहुत अच्छी अपने जॉब में है, जो भी जॉब के लिए जो टैलेंट चाहिए, जो विशेषता चाहिए, वो सब है उसके अंदर। फिर मुझे कहती कि मैं ना अपनी बात किसी के सामने रख नहीं पाती, और अगर रखती हूँ तो बहुत बुरी तरह से रखती हूँ, जैसे कि ऐसा लगता है कि कभी से कंप्लेंट में भरे पड़े थे <laughs> और आज वो गुब्बारा फूटा हो। तो कहती कि चुप रहती हूँ, चुप रहती हूँ, चाहे कोई कुछ भी बोले। जैसे मेरा बॉस जो है वो मुझे पिछले एक महीने से हर वीकेंड नौ, दस, ग्यारह बजे तक मेहनत कराते हैं, मैं कुछ बोल नहीं पाती उनको। लेकिन अभी पिछले हफ्ते मैंने इतनी ज़ोर से बॉस पे चिल्ला दिया कि फिर वो रिश्ता ही ख़राब हो गया। तो मैंने उनको कहा कि आपको क्यों लगता है ऐसा है? तो कहती कि बचपन से ना जब भी पिताजी को कुछ कहने जाओ तो माँ कहेगी अरे चुप चुप, गुस्सा हो जाएंगे पापा, गुस्सा हो जाएंगे पापा, गुस्सा हो जाएंगे। तो कहती पापा गुस्सा हो जाएंगे उस चक्कर में कभी कुछ बोला ही नहीं। फिर जब बड़े हो गए तो पापा पे बहुत चिल्लाया <laughs> क्योंकि उस समय पर ताकत आ गई थी। तो कहती वही पैटर्न सा बन गया है कि कोई भी पुरुष चोला होता है तो उसको कुछ कहेंगे नहीं और फिर अंत में उसको कहेंगे बहुत बुरी तरह। तो ये एक पैटर्न सा अंदर बन गया है, एक संस्कार बन गया है। तो अब आप सोचो कि आत्मा जो है आज तक भी सफ़र क्यों कर रही है? क्योंकि वो जो रूहानी वायुमंडल जिसमें आत्म, जो सामने वाली आत्मा है वो शांत स्वरूप नहीं या सुख स्वरूप नहीं, तो उनके क्रोध, वो गुस्सा ना हो जाए, गुस्सा ना हो जाए। और ये एग्जाम्पल मैं आपको क्यों दे रही हूँ? क्योंकि एक दो की कहानी नहीं है, ये बहुतों की कहानी है।
और इस, ये जो इस बात को समझने से हमें समझ में आता है कि हम जब आपस में भी एक छोटे संगठन में भी रहते हैं और परिवार की इकाई तो सबसे छोटा संगठन है, तो वहाँ पर भी अगर हम ये नहीं देखते कि ये जो बच्चा है ये शरीर नहीं है, ये एक आत्मा है। और आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा को एक ऐसा वायुमंडल चाहिए जहाँ शांति हो, प्यार हो, प्योरिटी हो, रिस्पेक्ट हो, फ्रीडम हो। लेकिन वो वायुमंडल कौन बनाएगा? वो आत्मा जो इन गुणों का स्वरूप होगी, है ना। और जहाँ पर उस आत-, सामने वाली आत्मा को कायदा भी सीखने को मिलेगा, मर्यादा भी सीखने को मिलेगी, और साथ-साथ में उसको ऐसा भी समझ में आएगा कि जो बात ठीक है, जो बात सत्य है, वो मैं एक्सप्रेस भी कर सकती हूँ। तो बाबा हमें ये बात कहते हैं कि जो बालक सो मालिक है ना, कि आत्मा को ऐसा वायुमंडल देना कि वो बालक सो मालिक बन सके, मालिक बनकर अपनी बात भी रख सके और इतना स्नेह भी हो उसको कि बालक बनकर आपकी बात को मान भी सके। वो सारा कुछ कौन देगा? जब हम आत्मा अपने स्वमान में, अपने स्वरूप में स्थित होंगे। इसीलिए बाबा कहते हैं कि हम बच्चों को अब रूहानी प्यार रखना है। रूहानी प्यार माना हम वो एनवायरनमेंट क्रिएट करें जहाँ पर आत्मा को ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद, शक्ति की डोज मिले, <laughs> है ना। और इसीलिए ये जो बाबा के घर बनते हैं, है ना, बाबा के जो स्थान होते हैं, सेंटर्स होते हैं, या बाबा के कोई भी स्थान होते हैं, या जहाँ भी बाबा के बच्चे रहते हैं, तो बाबा की श्रीमत क्या है कि हम ऐसा वायुमंडल बनाएं जहाँ रोज़ ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद, शक्ति का अनुभव हो, है ना। जहाँ रोज़ मुरली चले, जहाँ रोज़ प्योरिटी का वायुमंडल हो, जहाँ पवित्रता मेरा स्वधर्म है और पवित्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, <laughs> ये भासना हर आत्मा को आए, है ना। या जहाँ शांति और स्नेह का वायुमंडल हो, स्नेह माना हर आत्मा को जो भी है जैसे भी है उनको सम्मान देना, स्वीकार करना। तो बाबा कहते हैं या रूहानी शक्ति स्वरूप बनकर हम चलें और आत्माओं को भी वो शक्ति अनुभव कराएं। तो बाबा हमें कहते हैं कि रूहानी पढ़ाई के आधार से हमें रूहानी प्यार या रूहानी संबंध का अनुभव होता है, और सबसे पहले बाबा से वो रूहानी संबंध और बाबा से वो प्यार होता है, क्योंकि बाबा ही हमारा सर्व संबंधी है, सर्व प्राप्ति कराने वाला है। और फिर हम वो प्यार सब आत्माओं से भी रखते हैं और इसीलिए उनकी रूहानी पालना की जिम्मेवारी लेते हैं।
अब आप देखो, जैसे बाबा हमें कहते हैं ना कि बाबा से वर्षा मिलता है, लेकिन आत्मा भाई भाई एक दूसरे को क्या देते हैं? आत्मा भाई भाई रूहानी पालना देते हैं, है ना। ये जो रूहानियत का वायुमंडल बनाना या आत्मिक गुणों से अपने वायुमंडल को सींचना और उस वायुमंडल में हर आत्मा लाभ ले सके, ये भाई भाई की सेवा है। जैसे दुनिया में कहते हैं ना ह्यूमैनिटी, तो ह्यूमैनिटी के लिए क्या कहते हैं? प्याऊ लगाते हैं, भोजन बांटते हैं, कंबल बांटते हैं। तो ऐसे ये स्पिरिचुअलिटी है, <laughs> ह्यूमैनिटी नहीं, ये स्पिरिचुअलिटी है कि हम हर आत्मा को ज्ञान गुण शक्ति से भरपूर करने के लिए प्रयोजन करें, सेवा का प्लान बनाएं या वो वातावरण तैयार करें। तो ये बाबा हमें समझाते हैं। फिर आप देखो बाबा हमें रूहानी पढ़ाई पढ़ाते हैं। अब आप छोटी सी बात देखो, जब हम स्कूल जाते हैं तो सबसे पहले क्या पढ़ते हैं? इस शरीर के पार्ट्स को, पार्ट्स ऑफ द बॉडी <laughs> है ना। और शरीर पांच तत्वों से बनता है, ये बात हम सबसे पहले समझते हैं। और शुरू से क्योंकि हम अपने को शरीर समझते हैं तो ये ज्ञान प्रारंभ से दिया जाता है कि शरीर की शक्तियाँ क्या हैं या शरीर किस चीज़ से बना है। और ये भी समझ में आता है कि शरीर को ये पांच तत्वों से सींचना या शरीर को उन बातों से प्रोटेक्ट करना जिस बात से शरीर को हानि होती है, ये हमारी अपनी जिम्मेवारी है। आप कभी कहते हैं क्या बहुत आंधी चली तो हम उड़ गए? नहीं, आंधी आंधी चली तो आप अंदर रहेंगे ना। या बहुत आंधी चली अब हमारे आँख में चली जाएगी, क्या करेंगे? तो जब आंधी चलेगी तो आप अंदर रहेंगे, आँख में कैसे चली जाएगी? या आग जलेगी तो उस समय भी आप अपने चेहरे को, आँखों को, हाथों को बचाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जो चीज़ मेरी है, मेरा शरीर, मेरा हाथ, मेरे पैर, सब चीज़ों को प्रोटेक्ट करने की ज़िम्मेवारी मेरी है, है ना। अपनी चीज़ को तो आप प्रोटेक्ट करेंगे और या फिर उसको नर्चर करने की या उसका ध्यान रखने की भी ज़िम्मेवारी आपकी है। आपकी हेल्थ आपकी ज़िम्मेवारी है। ऐसे ही बाबा जब आते हैं तो बाबा हमें समझाते हैं कि तुम एक आत्मा हो और तुम्हारा मन बुद्धि संस्कार है, तो उस मन बुद्धि संस्कार को प्रोटेक्ट करने की और नरिश करने की जिम्मेवारी किसकी है? हमारी है। <laughs> हम ये नहीं कह सकते पचास बातें हुई आज तो मेरा मन जो है वो विचलित हो गया और व्यर्थ विस्तार में चला गया और हम कुछ नहीं कर सके। अरे कुछ नहीं कर सकेंगे तो भी करो <laughs> क्योंकि आपका मन है, उसको प्रोटेक्ट करने की जिम्मेवारी आपकी है। आप कहेंगे कि दुनिया वाले चुप रहे या बातें ना आए क्योंकि मेरा मन विचलित हो जाता है, या वो चुप रहे क्योंकि हम अशांत हो जाते, ये ज्ञान ही नहीं है। तो बाबा कहते हैं जैसे शरीर आपका है तो उस शरीर की जिम्मेवारी आप उठाते हैं या आपका बाप उठाता है, <laughs> कोई तीसरा नहीं उठाता। तो ऐसे ही आप आत्मा हैं, बाप तो उठा ही रहा है हमारी जिम्मेवारी, लेकिन हमें भी अपनी जिम्मेवारी उठानी पड़ती है कि इस मन को सुमन बनाना, इस बुद्धि को बाबा की याद में बिजी रखना, या अपने सुसंस्कारों को इमर्ज करना, या अपनी इन कर्मेंद्रियों का ध्यान रखना कि ये जो कर्मेंद्रियां हैं इन पर माया का वश ना हो जाए या माया का प्रभाव ना पड़ जाए। अब दुनिया की धूल मैल से तो कर्मेंद्रियों को बचाते हैं, है ना, तो शरीर की स्वच्छता पर तो अटेंशन देते हैं, लेकिन आत्मा की स्वच्छता का क्या, है ना। तो इन कर्मेंद्रियों को जब हम माया से बचाते हैं, विकारों से बचाते हैं, तो आत्मा की स्वच्छता डिटरमिन होती है। तो बाबा हमें ये बातें समझाते हैं कि तुम एक आत्मा हो और ये जो तुम्हारा साम्राज्य है, तुम्हारा मन बुद्धि संस्कार, तुम्हारी कर्मेंद्रियां, इनको माया की धूल से बचाना या इनको अस्वच्छता से, इम्प्योरिटी से बचाना या व्यर्थ विस्तार से बचाना, ये तुम्हारी अपनी जिम्मेवारी है। तुम दोष नहीं धर सकते किसी पर कि इनके कारण या उनके कारण हुआ। आप अपनी हेल्थ के लिए दूसरे को दोष धरते हैं क्या? अगर धर भी देंगे तो क्या होगा? हाँ, खांसी उनको आएगी, बुखार उनको चढ़ेगा नहीं ना, अपने को चढ़ेगा ना। तो बीमारी अगर हो जाती है तो इलाज भी खुद ही करना पड़ता है। तो ऐसे ही हम आत्मा भी अपनी जिम्मेवारी लें। और फिर बाबा हमें ये भी समझाते हैं कि जिस्मानी रीति से भी हमें पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, है ना, ये पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर का महत्व हमें जिस्मानी रीति से भी समझाया जाता है। जैसे आजकल भी आप देखो ये डिस्कशन बहुत होता है कि आजकल जो यूथ है वो फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते, है ना। तो ये बात होती है कि फ्यूचर के लिए तो कुछ करना चाहिए, सेव करना चाहिए। तो ये जो जिस्मानी दुनिया में भी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर पर अटेंशन देना बहुत इम्पोर्टेंट समझा जाता है। जैसे मनुष्य भले ही आज किसी और स्थान पर रहता, मुझे याद है एक भाई था तो मुझे कहता है कि मैं फला गांव का हूँ और मुझे एडिक्शन हो गया है स्मोक का और पता नहीं क्या क्या। तो फिर मैंने उसको कहा कि अभी आप इस एडिक्शन के लिए क्या कर रहे हैं? तो कहते हैं मैं गांव चला जाता हूँ। तो मैंने कहा गांव जाने से क्या होगा? तो कहते हैं वहाँ सब सबको देखते रहते हैं और हमारे घर में अगर कोई पकड़ ले कि ये स्मोक करते हैं तो फिर उस बात में उस बात में सभी बहुत नाराज़ होंगे, तो वहाँ पर मैं स्मोक नहीं करता। तो अब आप सोचो कि एक व्यक्ति जो उसका अतीत है, जिसको वो अपने रूट्स कहता है या जिसे वो अपना है ना हिस्ट्री कहता है, जब वो वहाँ जाता है तो वर्तमान संस्कारों पर भी वो जीत पा लेता है। तो बाबा हमें कहते हैं ऐसे ही हम आत्मा का भी आदि मध्य अंत है, और बाबा हमें हमारा आदि मध्य अंत समझाते हैं कि हम आत्मा कहाँ से शुरू किए, हम देव आत्मा हैं और हमें क्या बनना है आगे, हमें दैवी कुल में देव आत्मा पुनः बनना है। तो बाबा कहते हैं आत्मा जब रूहानी पढ़ाई हम पढ़ते हैं तो आत्मा की बुद्धि में कौन सा पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर चलता है, ये बेहद का। और पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर हमारे चिंतन का हिस्सा हमेशा रहता है और कोई भी आत्मा ऐसी नहीं जो पास्ट या फ्यूचर का चिंतन ना करती हो। और बाबा कहते हैं जब तुम अपने को आत्मा समझते हो तो बेहद के पास्ट और बेहद के फ्यूचर और वर्तमान को भी सोचते हो कि इस समय मैं आत्मा संगम युग में बाबा के साथ हूँ, तो ये जो बेहद का पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर है ये तुम्हें शक्तिशाली बनाता है, समर्थ बनाता है। तो ये कुछ बातें हैं रूहानी पढ़ाई की जो आज दिल में आ रही थी। तो बाकी भी आप विचार करना कि बाबा हमें जिस्मानी समझ और रूहानी समझ में कितना अंतर है और कैसे बाबा हमें रूहानी पढ़ाई पढ़ाकर रूहानी एटीट्यूड में लेकर आते हैं। अच्छा, ओम शांति।